आज आसाड कृष्ण पक्ष अमावस्या शुक्रवार 5 जुलाई 2024 है श्रीजी की नगरी का न्यूनतम तापमान 24 दिगरी सेल्सियस और अधिकतम तापमान 27 दिगरी सेल्सियस है आस्मान में बादल छाये हुए हैं रिमजिम बारिश हो रही है आस्मानम सकल से अथि है तुम मुदा मुरारे पदपंकज सुरद मंदरे नूत कटा जेशी क्रिश्न आप देख रहे हैं दिवे शंकनाद मैं भावी का जोशी आप सभी का स्वागत करते हैं एक विशेश सूचना साजा करते हुए आज की प्रस्तूती प्रारंब करते हैं आगामी आशाड शुक्ल पक्ष द्वितिया रविवार 7 जुलाई 2024 को प्रभुश्री जगनाथ जी सहित प्रभुश्री जी में भी रथयात्र का उस्सव है इस उस्सव के साथ ही प्रभुश्री जी की सेवा प्रणालिका में कई परिवर्तन होते हैं उस्सव की विशेश सेवाएं भी होती हैं आप अपने ठाकुर जी की इस उस्सव की सेवा समय पर पहुँच सकें इसलिए रथ यात्रा उस्व की संपूर्ण भावना प्रभुश्री जी में सेवा क्रम एवं दर्शन हम कल की प्रस्तुती में रखेंगे आईए आज प्रभुश्री जी में जो उस्व है उससे संबंदित कुछ भाव आपके साथ साजा करते हैं यह प्रभु श्रीनाजी का घसियार इस्थित प्राचीन मंदिर है जो उदयपुर से वाया घसियार नाचाद्वारा नेशनल हाईवे पर इस्थित है संदर्भ यह है कि आज नित्यलीलास्त गोस्वामी तिलकायत श्री बड़े गिर्धारी जी महराज का उस्थव है जिने घसियार वाले महराज भी कहा जाता है आपके समय नाचाद्वारा के उपर मराठाओं आदी के आक्रमन के कारण आपने घसियार में श्री जी का नूतन मंदिर सिद्ध करवा कर विक्रम समवत 1858 में श्री जी श्री नवनित प्रिया जी एवं श्री विठलनाच जी को वहाँ पधराए आप उल्लास एवं उत्साह से श्री जी के मनोरत आदी करते थे आपने घसियार में ही लीला प्रवेश किया आपका जीवन अत्यंत साद्गी पूर्ण था यही कारण है कि आज प्रभु को सादा ववस्त्र एवं स्रेंगार धराये जाते हैं आपने अपने जीवन काल में नाथद्वारा में श्री जी के सुख है तू एवं जन सुखार्थ कई स्थानों का निर्मान कार्य करवाया और विकास के कई कार्य किये आप सभी को नित्य लीला से तिलकाय स्री बड़े गिर्धारी महराज के उस्सव की खुब खुब बधाई आईए पुष्टी मार की प्रधान पेट नाथद्वारस्थ श्री जी मंदिर से आज के श्रिंगार राग व भोग सेवा साइथ प्रभु के दर्शन करते हैं आज उस्सव होने से प्रभु श्री जी में विशेश क्रम रहता है और श्री जी मंदिर के सभी मुख्य द्वारों की दहलीज को हल्दी से मांडा जाता है और आशापाल के पत्तों की सूत की डोरी से बनी वंदलमाल बांधी जाती है वहीं जारी जी में सभी समय यमूना जल भरा जाता है और दो समय राजभोग एवं संध्या की आर्थी थाली वाली की जाती है उस्व की भोग सेवा के तहत गोपी वल्लव अर्थात ग्वाल भोग में आज स्रीजी को केसर युक्त दूद घर में सिद्ध की गई वासोंदी केसर युक्त जलेभी के टूख राजभोग में अनसकडी में दाखर्थात किश्मिश का रायता और सकडी में मीठा में बूंदी प्रकार अरोगाये जाते हैं संध्या में भोग के समय फीका के इस्थान पर बीज चालिनी का घी में तला हुआ सुखा में वारोगाया जाता है और संध्या आर्थी में ठोड के इस्थान पर वारा में बूंदी के गोद के बड़े लड़ू अरोगाये जाते हैं जैसा कि हमें ग्यात है इन दिनों आसाड माश की उस्थनकालीन सेवा चल रही है आज नित्य लीलास्त गोश्वामी तेलकाये श्री बड़े किरधारीजी माराज का उस्थव है अतह प्रभुश्री जी को नियत वस्त्र शंगारेवं आभरन धराये गये हैं और उस्थव के विशेश भोग भी अरोगाये जा रहे हैं प्रेंग परयांक शनम प्रेंग परयांक शनम चिरवीरह ताल पहर मतिरूची रामेक्षनम सर्व प्रतम निकुंज नायक श्री गोवर्धन धरन के श्री चर्णों में दंडवत करते हुए आईए दर्शन प्रारंब करते हैं और श्री चर्णों से ही दर्शन प्रारंब करें तो प्रभु को आज आभरन से मिलुआ नुपूर, पेंजनिया और बिच्छियां धराई गई हैं और जो नित्य नवनीत है, मंगलकारी है ऐसे प्रभु के सुन्दर मुखारविंद के दर्शन करें तो प्रभु ने ललाट परतिलक, चिबुक पर हीरा और नकवेसर नित्य की भाती धारन किये हुए हैं प्रभु के अधरों की मंद मुस्कान एक अलोक एक आकर्शन से सम्मोहित कर रही है और अपने अधखुले नैत्रों से कृपा दिश्टी डालते हुए प्रभु ने अपने भक्तों को किन किन रूपों में धारन किया है आईए दर्शन करें श्री जी के पाश्वभाग में आज अधरंग अर्थात गहरे पतंगी रंग के मलमल की पिछवाई सजाए गई है आज सजाई गई यह पिछवाई बिना किनारी के हाशिय वाली होती है पिछवाई के अलवा कादी, तकिया एवं रजत की चरंचो की पधराई हुई है इन सब पर श्वेत रंग के वस्त्रों की बिछावट की गई है खंड पाट पर पिछवाई जेसे ही वस्त्र सजाए हुए है अन्य साज में प्रभु के समक्ष रजत के तीन पढगाजी पधराए हुए है इन में से एक पढगाजी पर बंटा जी, दूसरे पर जारी जी और एक अन्य पढगाजी पर शीतल जल से भरा हुआ श्वेत माटी का कुंजा पधराया हुआ है गादी पर ही सुगंदित गुलाब जल से भरी हुई दो गुलाब दानिया भी पधराई गई है और चर्वित ताम़ोल की सेवार्थ धर्ती पर चान्दी की त्रिष्टी जी बधराई हुई है श्री जी को आज धराये गए, वस्त्रों के दर्शन करें तो आज प्रभु को गहरे गुलाबी रंग, अर्थात पतंगी रंग के वस्त्र धराये गए है वस्त्रों के प्रकार में प्रभु को आज आडबंद धराया गया है और विशेषता यह है कि उस्व नायक के साधा जीवन की भावना से यह आडबंद बिना किनारिवाला है क्योंकि इन दिनों प्रभु को ठाड़े वस्त्र नहीं धराये जाते हैं अतह पिठीकाजी के दर्शन हो रहे हैं प्रभु को आज अंगीकार करवाये गये श्रंगार आभरनों के दर्शन करें तो आज प्रभु को उष्न काल का छोटा अर्थात कमर तक का हलका श्रंगार धराया गया है जिसमें कंठहार, बाजुबंद, पोची, हस्त सांखला, कड़े, मुद्री काएं आधी सभी आभरन हीरा से सिद्ध किये हुए उस्सव के मिलवा धराये गये हैं प्रभु ने जिनको श्री मस्तक पर धराये हैं उनके दर्शन करें तो आज अधरंग की मलमल की गोल पाग धराये गई है, पाग के उपर आभरन से मिलवा सिर्पेच धराया हुआ है और सिर्पेच के उपर आज प्रभु को रुपहरी लोम की किलंगी धराये गई है, साथ में लोम भी धराये है नित्य की भादी, बाई और, शिश फूल भी धराये हुए है, स्री कर्ण में प्रभु को हीरा से शिद्ध किये हुए कर्ण फूल धराये गए है श्री कंठ में त्रवल की जगह, कोलहे की कंठी धरायि गई है और फूल घर की सेवा के तहट गोंजा माला के साथ श्वेत पुष्पों की रंग विरंगी फूल पत्तियों की कलात्मक थाग वाली दो माला जी धराई गई है वहें श्वेत पुष्पों की एक बिना थाग वाली माला और एक कमला कार माला हमेल की भाती धराई गई है श्री हस्त में तीन कमल की कमल छड़ी धराए गई है और सुवा वाले वेनुजी भी धराए गए हैं कटी पर प्रभु को ऐसे ही वेत्र जी भी धराए हुए हैं प्रभु के श्री कर्ण, श्री मस्तक एवं श्री हस्त पर फुष्पों से सिद्ध किये हुए सुन्दर छोगाजी धराये हुए हैं। खेल के साज में प्रभु के समक्षाज पट उष्ण कालका और गोटियां हकीक की पधराई हैं। इन सभी साज, वस्त्र, श्रंगार और आभरनों से अलंकृत प्रभु की छवी अद्भुत लग रही है। कौटि कंदर्प लावन्य में प्रभु की इस सुन्दर छवी का प्रभु को ही अवलोकन करवाने के लिए नित्यवत आरसी दिखाई गई है। आज दिखाई यह आरसी रजत से सिद्ध की हुई उस्सव वाली आरसी है। जिन कीर्थनों के भाव से प्रभु की अश्टयाम सेवा होती है उनका अवलोकन करें तो। मंगला में आवत काल की सांज देखो राजबोग में ठीक दुपहरी की तपन में भलेई बधाई में श्री वल्लब नंदन रूप अनूप आरती में ललित ब्रजदेश शयन में अरी होतो या मग निकसी मान के पद में आज सुहावनी रात पोडवे के पद में प्रेम के पर यंक पोड़ें कीर्तनों का श्री जी के सन्मुक गायन किया जा रहा है अब प्रभु श्री जी की कुछ विशिष्ट एवं नियमित सेवाओं के दर्शन करते हैं इन दिनों ओश्नकाल की सेवा भावना के तहत प्रभु को चंदन समर्पित किया जाता है इनके साथ खसका ब यदि आप भी चाहें तो मनोर्थी के रूप में प्रभु की यह सेवा कर सकते हैं शीतल पवन की सेवा के तहत खस के पंखा और भीने वस्त्र करके जपट की सेवा भी होती है शीतल जल की सेवा के तहत प्रभु के सन्मुक फंवारे चलते रहते हैं जल में खिलोनों वाला यमुनाथाल भी पदराया जाता है भोग सिवा में प्रभुको दोदगर, बाल भोग, रसोई एवं शाक घर में सिद्ध किये गई सामग्रियों का भोग अरोगाया जाता है और विशेश रूप से रथयात्रा तक प्रती दिन संध्या आर्ती में प्रभुको क्रमशह जल में भीगी हुई अजवाई न्योक्त, चने की दाल भीगी मुंग की दाल वे अंकुरित मुंग अरोगाये जाते हैं इसके अलावा प्रभुको दिन के अनौसर के समय शीतल अरोगाया जाता है जो जल में बूरा, इलायची, बरास और गुलाब जल मिलाकर सिद्ध किया जाता है और विशेश में आम की डबरिया का भोग रखा जाता है तो पतला पनियारा और सत्वा का भोग भी अरोगाया जाता है पानगर की सेवा के तहत प्रभु को तांबूल बीड़ा नित्यवत अरोगाये जाते है मंगला, राजभोग एवं संध्या आरती दर्शनों में प्रभु की आरती उतारी जाती है श्रीजी मंदिर के भीतरी द्वारों पर खस के परदा बांध दिये गये है और डोलती वारी में हर घंटे शीतल जल से छिड़काव किया जा रहा है प्रभु स्रीजी की अश्टयाम सेवा तिलकायत स्री के सानिध्य में सुखेन संपन हो रही है सभी दर्शन आनंद पूर्वक हो रहे है जय स्री कृष्ण अब देश विदेश के पुष्टे मार के हवेलियों से भाव किर्टन के साथ दर्शन करते है दाल पहर मति रूझी रामिक्षनम प्रगट प्रेमायनम प्रेंग परयंक शनम तानुतर द्वीज पंति मति दालि ताने हसि ताने तव विक्ष गाय के इना इयादवादि परमेत दाशया समभावदि वितम ताव इना प्रेंग परयंक शनम चिरवेर ताल पहर मति रूझी रामिक्षनम प्रगट प्रेंग प्रेंग शनम तोकताव पूशिताव राज दे रशितु मत मानिनी मान हर नम् अग्री में वय सीकिमों भाविकार में पीनी जगों पीकार भाव कर नम् प्रेंग परयंक शनम् प्रजयुवती व्रद कनका चला नारोदुमो सुकम् ताव चरन यूग अनम् तेन मुहो रोन मन भ्यासमीव नाथ सापदी कूरु ते रोदुलम् रोदुलम् प्रेंग परयंक शनम् चीरविरह तापहर मतिरू चीरविक्षणम् प्रगट प्रेंग मायनम् आधिको रोचना तीलक मलको जक्रतित विवीदमानि मुक्ता फलविदचितम् प्रोशनम् राजत मुक्ताम्रत भर्यचति वाद देन्दूर सिताम् प्रेंग परयंक शनम् प्रूतते मात्ररचितान्जान बिन्दूरति सहीतशोवयाय रगदोशमपनाय नम् स्मारधनूशि मधूपी बन्नली राज इवराज ते प्राणाई सुख मोपनाय प्रेंग परयंक शनम् प्रेंग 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 प्रयंक शनम् प्रेंग शनम् प्रेंग शनम् प्रेंग शनम् नम्पनाय नम्पादय सदास्मायन स्मधियश्री वीठने निजदास्य मूपनाय नम्प्रेंक पर्यंक शनम्चीर वीरह तापर मधीरुचीर मेक्षनम् प्रगट प्रेमायनम् प्रेंक पर्यंक शनम् बचनों रचनों धार आसे सजे स्मीताम्रत चर्य राती भर मपर्य। नम्पनाय नम्पादय सदास्मायन स्मधियश्री वीठने निजदास्य मूपनाय नम्प्रेंक पर्यंक शनम्चीर वीरह तापर मधीरुचीर वीक्षनम् प्रगट प्रेमायनम् प्रेंक पर्यंक शनम् प्रेंक पर्यंक शनम् प्रेंक पर्यंक शनम् श्री वल्लेबे नंदन गाभु जयए्य। वल्लब नंदन गान मुझान स्रीगिरिदरन सकल सुखदाता गोविद कोशिरना मुझान स्रीवल लवन दन गान मुझान गान मुझान स्रीगिरिदरन सकल सुखदाता गोविद कोशिरना श्री वल्ले वेन देन गारू जैले श्री बाले क्रिष्ण बाले कर संग भी है स्री वो फुल नाथ लडाँ श्री रगुनाथ प्रताप वीमल यस स्री रगुनाथ प्रताप वीमल यस स्रवनन स्दा सुनाथ शिवल्ले वेन दन गारू जैस वल्ले वेन दन गारू जैस यदू कुल में यदू नाथ भी रायत यदू कुल में यदू नाथ भी रायत लेला पारनक पाँ लेला पारनक पाँ आज के लिए पस इतना ही कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजे कमेंट कीजे शेयर कीजे और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल मत बुलेगा धन्यवा जैशी कृष्ण स्क्राइब करें स्क्राइब कर लएद बुलेग लो दधिले हैं एजब शजडल लो एज़ लो चूल